नहटौर में पशुओं के लिए चारा काट रही महिला की कुट्टी मशीन में हाई वोल्टेज करंट आ जाने के कारण महिला उसकी चपेट में आ गई, जिसकी मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। उसकी मौत से परिवार में कोहराम मच गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने महिला की मौत की जानकारी लेते हुए कार्यवाही शुरू कर दी है। जानकारी के अनुसार क्षेत्र के ग्राम शमशाबाद निवासी माया देवी 40 वर्ष पत्नी गौतम सिंह रोज की भांति पशुओं के लिए कुट्टी मशीन द्वारा चारा काट रही थी। कुट्टी मशीन का पट्टा गीला होने के कारण अचानक कुट्टी मशीन में हाई वोल्टेज करंट आ गया तथा महिला हाई वोल्टेज करंट की चपेट में आ गई, जिससे उसकी मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। महिला की मौत से परिवार में कोहराम मच गया। महिला की मौत की सूचना गांव में आग की तरह फैल गई तथा मौके पर तमाम महिला पुरुष मृतका के घर दौड़ पड़े। महिला अपने पीछे दो पुत्र एवं दो पुत्रियों को रोता बिलखता छोड़कर दुनिया से चली गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने महिला की मौत की जानकारी लेते हुए कानूनी कार्यवाही शुरू कर दी है। नहटौर से जहीन अंसारी की रिपोर्ट।